नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी लोगों का एक बार फिर से। धनिया को घर में इस जगह रखने से दूर होती है गरीबी, घर के झगड़े होंगे समाप्त, बुरी नज़र से रक्षा, पैसों की तंगी दूर करे। दोस्तों, धनिया तो अमूमन हर किसी के घर में होती है, क्योंकि धनिया का सीधा संबंध माँ लक्ष्मी जी से है और जिस घर में धनिया होती है, धनिया का पौधा तो आप बोते ही हैं। धनिया तो आपके घर में होगा ही, क्योंकि धनिया सूखा हुआ जो साबुत धनिया है, आप अपने घर में थोड़ा सा ज़रूर रखे होंगे, इससे भी माँ लक्ष्मी कृपा बरसती है। धनिया के प्रयोग से आप अपने जीवन की बहुत सारी मुश्किलें को दूर कर सकते हैं। तंत्र शास्त्र में इसका उपाय है, घर में सुख शांति बढ़ती है, बरकत बढ़ती है। तो धनिया का आज हम एक छोटा सा प्रयोग बताएँगे। आज आप इस धनिया के प्रयोग करके मालामाल बन सकते हैं, जो जीवन की परेशानियों को दूर करेगा। देखिए, तंत्र शास्त्र में ऐसा कहा जाता है कि अगर किसी भी महीने के शुक्ल पक्ष शुक्ल पक्ष का मतलब जब अमावस्या के बाद की तिथि शुरू होती है, पूर्णिमा तक यानी जो होती है उसको शुक्ल पक्ष कहते हैं। तो शुक्ल पक्ष में किसी भी शुक्रवार के दिन ये प्रयोग कीजिएगा। आपको एक मिट्टी का बर्तन लेना है। मिट्टी का बर्तन तो आपके घर में होगा, जैसे कि दीपक होगा, नया दीपक ले लें। अब इसमें थोड़ा सा धनिया आप डालें, एक सिक्का डाल दें और उसमें पानी डाल दें, फिर अपने पूजा के स्थान पर रख दें। उत्तर दिशा में अब धनिया को कम से कम 12 घंटे तक रहने दें। अगले दिन उस सिक्के को निकाल लें, उसको धन के स्थान पर रख दें। आप चाहें तो माँ लक्ष्मी जी के पास ही रखे रहने दें। अब जो धनिया है उसको अपने घर के मिट्टी में बो दें। गमला है तो उसी में बो दें, बरकत बढ़ जाएगी, धन धन की कमी नहीं होगी। अब एक छोटा सा प्रयोग करें। कई बार क्या होता है कि घर में खूब अशांति होती है, लाख प्रयास करें लेकिन खुशियां आती ही नहीं। छोटी छोटी बातों में मतभेद, कमियां निकालने लगते हैं, झगड़े लड़ाई किसी न किसी वजह से होने लगते हैं। अगर आपके घर में भी ऐसा हो रहा है, अक्सर लड़ाई झगड़े होते हैं, सुख शांति खो गई, तब एक छोटा सा काम कीजिए। सूखा हुआ धनिया आप एक बर्तन में लेकर आप अपने घर के पूर्व की दिशा में रख दें। आप इसको पड़े रहने दें। आप देखेंगे कि घर में धीरे धीरे सुख शांति बढ़ जाएगी, क्योंकि इस प्रयोग से कहीं ना कहीं से आपको पॉजिटिव रिजल्ट जरूर मिलेगा। तो धनिया किस्मत को संवारती है और घर परिवार में धन की स्थिति बेहतर करती है। ऐसा माना जाता है कि अगर पैसा ना टिके, अगर धन की मुश्किलें ज़्यादा परेशान करे, बहुत ज़्यादा खर्च हो, तब आप बुधवार के दिन गाय को अपने हाथों से हरा धनिया यानी हरे धनिए के चारा साथ धनिया भी आप खिला दें। फिर देखेंगे धीरे धीरे आपको धन की स्थिति ठीक होगी। आप अपने घर में धनिया जरूर रखें, थोड़ा सा अपने किचन में, थोड़ा सा अपने पूजा स्थान पर रखें, तो माँ लक्ष्मी जी कृपा सदैव बरसती है।
साथ ही साथ आप एक लाल कपड़ा ले लें और लाल कपड़े में आप सूखी धनिया रख दें, फिर माता लक्ष्मी जी के चरणों के पास रख दें और एक दीपक जला लें। फिर माता लक्ष्मी से धन के लिए प्रार्थना करें। फिर इस दीपक से तीन बार उल्टे बार के इसे आप धन के स्थान पर रख दें। ऐसा करने से भी जीवन की मुश्किलें दूर होती है और गरीबी दूर होती है। घर से धन धान की बरकत यानी नहीं जाती और हमेशा धन यानी बना रहता है। आप इसे अपने धन के स्थान पर तिजोरी में या फिर आप यानी कि अलमारी पे रख दें। आप एक मुट्ठी धनिया ले लें और इस धनिया को माँ लक्ष्मी के चरणों के पास डाल दें और इसे रात भर यूं ही रहने दें और अगले दिन इसे लाल कपड़े में बांध कर इसे अलमारी पे कीमती सामान जहां धन रखते हैं, पैसे रखते हैं, वहां पर रख दें। धन कभी खत्म नहीं होगा और आपको पैसों की तंगी कभी नहीं सताएगी। घर में झगड़े नहीं होंगे और लाभ होगा। बुरी नज़र से रक्षा के लिए आप थोड़े से धनिया ले लें और जिस किसी को बुरी नज़र लग गई है तो पहले इस धनिया को लेकर उसके ऊपर से तीन बार उल्टे बार के माँ लक्ष्मी जी का स्मरण करके इसे बाहर फेंक दें तो बुरी नज़र से रक्षा भी होगी। और धन के स्थान पर रखने से धन धन में बरकत होती है। घर में आपके धन का आगमन होता है, सदैव धन में वृद्धि होती है। तो इस प्रकार से धनिया का ये प्रयोग जरूर करें, बेहद लाभकारी रहेगा। दोस्तों, वीडियो पसंद आए तो लाइक करिए, शेयर करिए और चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। कमेंट में लिखेगा जय माँ लक्ष्मी।